तो तो ने दिल पर रहा है तर तो ने दिल पर रहा है वलो अलो अलो श्लावलोकूम वाल श्लाव यह बताइए वाइवाँ तुभी होगा है है हाँ अलम्दुल्ला आप ठीक है है पाट प्रीजी आ गए अपने टूर से अब तो वक्त है आपके पास कुछ इल्मी बात करने के लिए लागा बिल्कुल तो बताएवाइए वाइट आप आले में दीन है हमारी इतलाव फरमाईए पास हमें देखिए हमें ना बरेल्वी से मतलब ना देवबंदी से हमें को बैर नहीं है हम इतना चाहते हैं कि वह जो अब भाई किताब सुन्नत पे हैं उनको आप लोग मतलब उल्टा सीधा ना बोला करें वह तो है जो वह जो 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 सही है तो उल्टा सीधा ना बोलागा ना कोई गलती है तो आप बहुत इल्म के मैदान में दलायल की रोश्णी में आप भाई साबित कीजिए कि ये वह अब भाई में तोबा कर रहा हूं तो बहाने बार याल अपने अंदर भाई कोई काम नहीं अपने को भी लाग के पाद जाना है आकर तक और खौफ है ठीक है लेकिन आपकी जो वह बाती ना वो मेरे दिल नभी तक बैठी रही आपने का ता कि मेरा दीन है भाई को इसलाम न हमाता ही तु डीन आपने अपने एसलामनी नहीं एंधु नहीं तो आपने उलूटा बोल दिया आ आपको यह कहना ही चाहिए था कि डिने मेरा इस्लाम है और जो मजब है वो मेरा हुसान है जैसे हम लोग कहते हमारा दीन इसलाम है मजभ हमारा बही कुराण हदीत है मजभ इसलाम ही होता है देखे मजभ उसको बोलते हैं जो तरीका होता है जिस तरीके साथ दीन पर चलते हैं तो दीन तो आपका इसलाम है लेकिन जो आपका मजभ है वो क्या है आप भाई किताब उसनत के तरीके चलते हैं यहां अन्फई मलकई शाफई हमले के तरीके से चलते हैं यह तो ऐसा है हमने पहले ही बताया था कि सरकार गरी नवाद अजमेर शरीप हमने सुना होगा नाम खाजा मुहिनतीन चिश्की इन्होंने एक फाप्ति का इन्होंने एक शेर लिखा है वह शेर यह वी वह शेयर यह यहां शाह अस्ते हुसाई ख्रसाइन ना रहा वहाद शाह ना ग। फिर आगे लिखते लिग सबसें इसी मुझा मैंने लिए तो यह शेर आने से पहले छपने से पहले जो बाकी लोग ते उनका दिन क्या था इनका दिन वाई उसुधा था है.. उंका दिन तो इसलम था न इस तो शेर और रेंहिए के बार बद भोब मेंसे अपना किदा बना लिया कि मेरा दिन इसलम नहीं होसाइन कि उसें सफुधकार जरी घरीत नमाद में इस खुद के मंडख ही बता दिया ने गरीब नवास के आनने से पहले भी तो कोई हो का गरीब नवास उनका देन क्या तहीं ऐसागा था है लेकिन वह आया नहीं हुआ हुम बैई तूरे मैदा के आयत है कि आज हमने थेन को complete कर दिया e मुकम्मल कर दिया तो बैइदीन जब complete हुआ है तो वो दीन इसलाम था ना तो वो मौका आपको मालूम होगा ना या हम आपको बताएं आपको बताएं सबकारे दुल्यव सर्कारे दुल्ण का आखन था साल तो रगॉट ऐसे आट्ड़ाम शर्ण ना जिए कभी अठना तर मौके इस किरवान ना खुटारे दुटारे दुल्धिल्ण का दुटा तो वो ! आपने गबीर में एलान फर्माया मन तुम्तु मौलावुफा अली इन मौला हुआ। जिसका मैं मौला हुँ। जिसका मैं सरडार हुँ। उसका अली सरडार है। और जिसने अली की विडायत को तस्लीम किया। वह सही है जिसने अली की विडायत को तस्लीम ना किया। है आप सुननी है ना तो सुननी नहीं तो सदीष से माना लिया है कि जिसका मैं मौला उसका अली मौला वहां पर माना उसका दोस्त का है मौला के दू माना होते हैं एक होता है मददकार और एक होता है दोस्त। अपना हटा के वाइक वो कर ले हुसायन कर ले ये कहां से आपने पकर गया दली ये आफिरी खुपा ये है कि नहीं हमें बताई आस एक खुपा है वो बात अलग है दीन-इसलाम की बात जोई ना अलीर अजिय लौत आलमुका भी दीन-इसलाम जाना है ना हम बता रहे हैं यह आपे खुदबा है ना अब नमाद की वहालत में यह बताईए हम दुन्या का श्याल कर सकते हैं हम दुन्या का श्याल कर सकते हैं हम नहीं करेंगे लेकिन शैतान डालेगा शैतान डालेगा लेकिन कर तो नहीं सकते ना कोई करना काये तो नहीं कर सकता है तो और दिखान वस्शा डाले जी नहीं सकता, फिर नबी ने शुट्र भूक्त का खिया कि नबी की वह तो ना से थे वो तो नमाज की हालत में आ लगने और लुट्र बी की पीट को पर बैठ जाते थे तो अभी शुट्र पर अलगने लुट्र नमास का खिर्श्रीया पर श्क्रा हुम बता रहे हैं अपको हमें तो नमासा तो बिल्कुल मेरा वाई ये तो आप परो बहुत हैonsthte तो नमाज हमाई की तो इना टूड़ी आएगी तो आप उसके ख्याल में आप अपने नमासे के ख्याल में लंबी कर देंगी नमाज आप होई। भाख उसक लड़ा है। यहांने भाख अपनता है, यहां मुलानखे सुल्म उसक ए और मुण्त हमीर भी ख्याल प्यूसिती के ख्याल में लंगें नहीं। जो काम भाई अल्ला के नभी कर रहे हैं, वही तो भाई उम्मत को कितना है, नभी की सुनना देना है, तो शड़कार को दिखाना था नहीं है, हुसायन को देख लो, हुसायन को याम नहीं है, तो दिखाना था नहीं है, तो यहीं की समय देख लो, कि अल्ला के नभी ने दिखा बाएसमें बाल की आयत है मा काना मुहम्मध अबाहदि मी रजालिकुँ वलाकि रसूद आलबा और खाधम नबी जीए है न तुना शीक यात som आक करीमा ए मुहम्मद कह दो अबाहदि मी रजालिकुँ मैं तुम्में से किसी का भाई नहीं हूँ बाप नहीं हूँ नवी हूँ अब मेरे बाद कोई नवी नहीं आगा नववत के दर्वासे बंद हो गए देखे अपनी चादर के अंदर दोनो अपने जो भाई को नवासे थे उनको मेरे अपने अंदर रखा हुआ था और कहा कि ये दोनो मेरे फूल है जो मुझसे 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 मु अजय को हूं है कि अजय कि अजय करें को गुद्ध कि अजय कि अजय के बात करें को कि अजय को राइंड मैं पूल में अगे दो जाल कई कर दो कर दो भूबरा ओर कर दो टूरुन कर दो अरी दों कर दो दो अईया लाइक पोप्स साविभ जाद म मेलें आदे गालाय आदिव शनत लजा औरो I लो विदिनर आद्मर्ला इसाओा टुन वित्व 25 टौन शने आद्मर्प कि आध मधा टेरें आस्टों малह्म लागो भी बताई साही हुआ है जल्लाव के प्यारे अजिय नवास है उनसे कौन नी मुभबत करता है लेकिन कहना ये नहीं है कि हम ये स्टार्ट करता है किनी महारा दिन इसलाम नहीं है हमारा दिन कール हसान हैśli 재alas है नहीं कि स्दलिशार करते हैं अगर हमारा दीन इसलाम नहीं है तो श्रकार करते है अरे खयाल का मानना आप क्या समझें कि वो अल्ला को छोड़के कि अपने नमासों के बारे में सूच रहते नमास की हालत में वो आ गये तो अल्ला के नभी के जहन आ गया कि यह यह मेरी पेट पे हैं कहीं मैं खड़ा हूं तो गई भाई वो गिर ना जाएं तो मैं सज़्दा थोड़ा मनें भाई लबा कर दिया तो यह खयाल को आप से खयाल से जोड़ लें आपका जो खुदबा होता है उस खुदबे में आप नमास पर आएं खुदबा के लिए ख़री हुए हो और आपका बेटा आजाए चाहिज़ों भी आजाए जिए आप खुदबा छोड़कर अपने बेटे को उठा लेंगे अगोद में लेकिए भाई हम दे सकते हैं ना खुदबा अगर बच्चा छोटा है तो खुदबा अगर पढ़ लेगो उसके दर्म्यान आप खुदबी को रखकर आपने बच्ची को उठाकर अपने बोन में उठाकर तब आप जोए नमास भी मलत आप कर रहे हैं थाक और बातीन को पाले को कभी एक साथ निय häru पर आईये वजान को आप हुसान को आप नी समझ पा रहे हुँ हम तो कहते हैं अपर जिदा कि और जिल्बाद कर आप है अभी के पढ़ा है या मुईनद्दिन चश्टि का पढ़ा है कि अट जो लिखा है इना फवाइद फरीदिया के पेज नंबर 83 पर तो आप हम हमें आज तखाए हमें आप आप में कहार रिखाने के लिए वासब ने लिखाया है अज वाइद है न फवाइदे फरीदिया की पहले आए ये इलम गयब के बारे में बात हो जाए हूं लेकर बात करेंगे हैं लेकर बात करेंगे हम खामोशी से बाइकदम सुनेंगे बस मेरे एक तवलकर जबाब दे दिए मुझे कुरान की एक स्ताफ आयत जिसमें कोई शक्त को शुबा ना हो ऐसी पेश कर दीजे, जिसमें अल्ला के नभी को अताई इल्मे गयब की पावर दे दी। बस इतना बता दीजे, इशायालना हम भी माल लेंगे क्या अल्ला के नभी को अताई इल्मे गयब था, बात करता हैं। कि自清洗 की दो आप भी मानते हैं क्या अता है कि एकतलाव जो है भाई को अताय पे। है हम ज़रने कि कि घालत एकिन पारी किल आ अता ने किया। हां अपने पतंदीदा कि बार युन ऐसा गाईर का अता शाना का भाईствомर लो कि आ ती युन का ना पारीता है इल्मे गयब अलग होता है, इल्मे गयब की जो तारीफ है वो मैं आपको बता देता हूँ, ऐसा इल्म जो बिना हवासे खमसा के मालूम चल जाए, अगर ऐसा कोई इल्म हो लाग के नभी के पास, कि उनको बिना हवासे खमसा के पता चल गया हो, तो इंशालला भाया मानने के तारीफ तो इसके तालोग शवर से पास में पेश करूं आपके पास? मतलब कुरान में नहीं है, अताहिल में करता में, क कुरान की आदे करीम आ लेले, कुरान की आते करीमा लेने के बाद कि आता हूँ यहां पर अपर हंदीस कर देता में, बहुत अब्सम पेस के गजिए, तो बहुत अच्छा लगत है भी सुनने में मैं सूरह आल-इम्रान है चौथा बारा है वा मा कान अल्लाह लियुक्रियाकुम अल्लगाइद वलाकिन अल्लाह जज तभी में रुसुलिह मैं नशाथ और इसका मैं आपको भी देख रहे हैं मैं अल्लाग की सूरत नंबर का नहीं मैं आयत पता है ना हां पता है मैं कोई आप से यह नहीं पूछ रहा हूं कि मुझे मतलब भाई उसका आयत नंबर और सूरह नंबर बताईए आयत तो आम है ना यह तो मेरे बाई अलम्दुल्लाह पड़ी हुई है अच्छा आम में पड़ी हुई है इसी बढ़ाने हमाब को आयत नंबर आप ना बताईए जो आयत में है क्या मतलब इससे अताई इल्म गैप साबीत हो रहा वो आप हमको समझाईए है हां बता रहे ना अच्छा सब्सक्राइए हां क्योंकि अल्लाह के नभी किसी को गैप बताने में बखील नहीं है कंजूस नहीं है तो यह तो हमारा कीदा है कि जितना अललाह ने अल्लाह के नभी को बहुत नहीं कि अताई इल्म गैप की बात हो रही है मैं ने ने रहना है और बनाः और वाय का लिया नहीं कि यह आम लोगों तुम्हें घाइभ का इल्म दे दे यानला की यह शान नहीं कि जो आम लोग हैं जैसे कि हम हैं और आप हैं हमें तो देही रहिके ज़िए उसकी शान ही नहीं है यहां, अल्ला चुन लेता है अपने रसूलों से जिसे चाहे, यानि अल्ला अपने रसूलों में से चुन लेता है, उसकी शान यह है, वो चुन लेता है, चुनने का जिसको चाहे उसको गैव की बातें बता सकता है, तो एमान लाओ और एमान लाओ अल्ला और उसके रसूलों पर और अगर एमान लाओ और परहज़गारी करोगी तो तुमारे लिए बड़ा सवाब है तो अल्ला की ये शाम नहीं कि याम लोग तुम्हें गहिए का इल्म दे रे है वो अपने रसूलों में से जिसे चाहि हुसे चुण लेता है अबने रसूलों में से हमारे रसूलों के floss. आ पे बहुत इज़त करता हूं तो खाली इतना आक से कहना है जो आयर आपने भी हमको को पेश की है वो पूरी कॉंटेक्स के साथी बताईएगा अगर आप इसको मतलब हमें बताएंगे या अपनी एकल की समझेंगे तो इसका माना पूरा यह एकदम चेंज हो जाएगा तो आपने जो बताया है यह बीच का एक पोजिशन है पूरी आयत क्या है और अदली आयत क् साथ में एक साथ पढ़ेंगे तो मामला समझ में आएगा कि अल्लात शुरा क्या कह रहा है ठीक अचा आप़ी बतागे जैसे हमान लिजए कि अल्लात तो बरबादी हो बराई हो नमाजियों पे तो अगर हम इतना अगर हम पढ़ लेंगे तो हम समझेंग या यार तोरो नमा में आता है तो आपने जो हमको पेश किये सूरे आलिमरान उसकी आयत नंबर 179 उसमें अल्लाइब टाला स्टार्टिंग से क्या कह रहा है अल्लाइब वो नहीं है कि जो इमान वालों को उस हालत पर छोड़ दे कि जिस तरह कि तुम अब हो जब तक कि वो नापाक को पाक से अलग न कर ले और अल्ला यू ही नहीं तुम को गैब की तुम को मतलब जो गैब है उससे बाख़बर कर दे बल्कि अल्ला चुन लेता है अपने रसूलों में से जिसको जाता है परस तुम इमान लाओ अल्ला पर और उसकी रसूलों पर और अगर तुम लाओ और परेजगारी इक्तियार करो तो तुमारे लिए बड़ा अज्य रहे तो इसका माना क्या है कि अल्ला ताला अगर सब को गैब बता देता आम लोगों को तो मेरे भाई फिर एक्जाम कहा रहता तो अल्ला ताला सब को नहीं बताता है ये तो मी कहता है उनको गैब की बताता है और उनसे कहता है जोposition वोगों तक हमारा पेगाम दे दो अगर वो तुम्हारे उन पर एमान लाते हैं अल्ला को मानते हैं तो उनके लिए काम्याबी है वनना उनके लिए जहन्नम क्या गए तो इसमें इल्म-गैब या जाती इल्मे गैब या अताई इल्मे गैब इस आयत में कहा है जाती इल्मे गैब अताई इल्मे गैब जाती खुद अल्ला की पास है आप भी मानते अल्ला के पास जाती है और अल्ला जिसे दे दे वही तो अता हुआ ना मेरे भाई और यहार थिर मेरे भाई होगी नहीं होगा है थैया। जैनि तर्विव कि अर्भ गता है कि आ ले एक हो गता है लेकिन बात हो दिये, इल्म-गैब की पावर अता करने की, इल्म-गैब जो है, वो अल्ला की नभी को नहीं है, क्यों? तोकि अल्ला की नभी की जो बीवी है, माय आश्या रजी आल्ला उतालाना, वो फर्माती है, कि जो शक्तिय के है कि अल्ला के नभी कल क्या होगा यानि कि भाई जो छुपी वी बाते हैं गैप की बाते हैं अल्ला के नभी जानते थे वो जूटा है अब बता दीजे बाई तो कि नभी की ये अब यादिस है सुनीए बुखासरीफ किताब यर्म जिल नमबर ऑवल और मुसलिम शरीफ की हदिसे पाक इस किजो बुखासरीफ है इस किताब यर जी रहाton इ費 बता देक्षिश औरदु जी बताते हैं अरभी पहना आता है लेकिन अरभी समझना उन्हें को नहीं आता है तो जो जो पूछना है आज पूछ ले अरभी जिसको जो पूछना है तो आज पूछ ले तो एक सहाभी खड़े हुए उन्होंने कहा कि मुझे पर जो जो है जो पूछ लिया जाए तो उसने कहा कि शरकार मेरा बाप कौन है तुम्हारा बाप फला है, अबू का उजाफा, तुम्हारा बाप उजाफा है, दूसरे अश्कला हुआ, उसने भी यही बात कही, दर्याराहमत जोड़ा जोश में है, तुड़ा सुपकूश लिया जाए, उसने कहा, सरकार मेरा बाप कौन है, सरकार ने फर्माया, अबू का सालिम, मौला शाइबा, तुम्हारा बाप सालिम है, जो शाइबा का आजाद करदा गुराम है, अब यह हदिस मुसको यह बताईए, अगर सरकार को अगर मालूम नहीं था, सरकार सब की नस्लों को कैसे बता रहे हैं, यह बहुत अच्छा सवाल पूचा, यह भी हदिस आपने आधी पड़ी, ठीक है, पूरी पड़ी है आप, देखिए, यह जो है ना, यह भी आपने आप ने आप आट ओ कॉंटेक्स को पड़ा, अल्ला की नभी से लोग, मतलब भाई, सवाल पर सवाल कर रहे थे, सवाल पर स अल्लाम, यह किसी रिवाय थे, कौन से सहाबी रसुल सी आधीस रिवाय थे, अब यह तो मेरे बाई बहुत देखना पड़ेगा, ठीक है, मेरे पास इससे किताफ तो है नहीं, तो आपने कैसे कह जिए, क्या आपने आधी पड़ी, अरे तो मैं पड़ तो कहो ना, इसका जो सवाल कर रहे थे, ठीक है, तो नभी ने कहा, कि हाँ, इसका जवाब यह है, यह बात में, काफी सारे लोगों ने मतलब सवाल करना इस्टार कर दिया, तो अल्ला के नभी ने जोश मार के कहा, कि आध तुम को जो पूछना है पूछ लो, तो परिस्ते के जरिए, यानि कि बा अल्ला की नभी ने अपने आप से नहीं बताया, क्योंकि आल्ला के इसन ने हम्तुरान में कह दिया है कि मेरा नभी अपने दिल से कुछ नहीं कैता, वो उऻी कहता है उससे अपर वही की जा रहती है, तो बादरिय के वही है, और इलमे क interim होता है जो कि नहावास एक हमसा के करेंगे तो ये बेसिक रूद है कि मेरा नभी अपने दूसे कुछ नहीं कहता है नहीं वह बात ठीक है जब आपका किज़ा आये थे आपने यहां पर जो जिवेलियामी की बाकी है उड़ी हदीस में कहीं जिवेलिय का लगज़ी नहीं है जब आप मेरे भाई इस हदीस के ने अपनी वही के जरे जरे अवही दो मानें होती है एक होता है इन्हाम एक होती ही के जरिये अभा आम समझे पिलियो है तक पकिलियों सब्सक्राइब करने लगे और यहां तक कि लोग आ गए इसमें पूछने लगे कि मेरा बाप कौने मेरा यह को पूछने लगे तो पूछने लगे तो अपने पने पूछना शुय कर दिये पिस सरकारे को अधिया नितनंफ सल्स Goodness लगे कि सी लीए इनकार ही नहीं किया कि दुम्हारा बाप कौने मुझे क्या ने तो मिरा बात क्रुकार ने बिया करते लिया बात हो पूछने लिदा25 रॉज इसमें लोड़ में ओडाए नहीं हो आए कि मेरा भाण गो helemaal से लान पूछ ह कि अल्लाह तालान हो तो खड़े हुए। आतार देखने के बात ने कि अग्षार को जाहो जलाल में है जो बाते पूछने तब हज़रत उमर्म ने विडिया को मुना किया था कि अब पूरी सवाल ना पूछें। यह पूरी तश्रीव तुझे है यहां पर जिवराईल का लफ्स तो है यह नहीं जिवराईलाइब लेकिन जो मेरे बाइब जो महुदिसीन ने उमको समझाया है वो यह समझाया है कि अल्ला के नभी ने दिन में कोई अपनी अकल से बात नहीं की सहाबी को लोग परिशान करते थे कि तुम्हारा बाप यह है तुम्हारा बाप मतलब भाई वो है तो उन सहाबी ने जब अल्ला के नभी से पूचा कि मेरा बाप कौन है तो अल्ला के नभी ने उसको बताया लेकिन अपनी अकल से भाई नहीं बताया यह अल्ला के नभी की इल अपका किदा यह है कि distinct सरकार गों आपने अकल से बात्ते बातें रौण 스ателей अपके लौा के रहा है भुजा आपका ना जिरम आपकी आपकी नव्यें करनेaison सरकार अपने मर्विके बिए बहुते है अभास अलाम्द Allegh ghaal गया आपी की जबन से है? कैसी इलम में गैजन हो गया हमारी जबन susid. आप बादिप की मैंन 누마 आते हैं . बाद आते हाइतिक होते हैं। भाद आते हैं। या रखता है आप शेखे हुगी ने आप स्वास पर शिफिते ह gobाण आते हैं। कितना था? अधा अधा था या पूरा हो रिया है? bisa मैं आख के नभी के ताजिस चग्राव को जो अंताई इल्म गैथ की पावर मतलब बhardh ने दीती मतलब कम्प्लीट दीती मुकमल या आधा दीती लिए दीती यह मैभूर जो कुछ आप नहीं जाते हैं न सारी चीज़ का इम दे दिया है तो अताई इल्म में कई अब कैंसे कैंसे हो गया भाई सही जाल बुखारी के हदीस है हदीस नमबर 1039 में अब्दुल्ला भी उमर रजी आप अनुने बयान किया कि अल्ला के रसूल परमाते हैं कि जो वाई चाबियां है पाच चाबियां है गैप की उन्हें अल्ला की जिवा कोई नहीं जानता मार के पेट में क्या होगा, कल क्या होगा, बारिज कब आएगी, कब इन्सान को मौत आएगी और कयामत कब आएगी यह निकि ये पाच चीजों का इल्म, अल्ला के नभी को अल्ला ने अता नहीं किया आप अपनी रिकार्डिंग में आप एक तरफ बोल लेंगे चलो हम माल लेते हैं कि अता किया आप कैसे होगा अता कामान आप कैसे आप लेंगे अगर हमने अगर आपको कोई चीज अगर दिया है तो अता ही हुआ ना अता हुआ ना अता तो में आपको तंजारा ना अभी हम आपको कोई चीज अगर दें तो अमी चलो हमने बयान किया रखुल आल्लाव चल्राव परमाते हैं कि जो गैड की पार्ट कुंजिया है जिने अल्लाव की सिवा और कोई नहीं जानता अगर अगर अल्लाव के नभी ने ताहब एकराम से कहा कि तुमको आज जो पूछना है पूछलो तो ये अल्लाव के नभी को ये पाथ चीजों का इल्म भाई फिर कहे के लिए नहीं है और दूसी चीज़ ये यहूजी और अगर अगर यही अगर देखा जाए यही अगर आप हर चीज को लेकर देखे हैं तो पुराम के नभी ने त ये अल्लाव के नभी के नभी के नहीं है तो आप नभी के नहीं बोल ले हैं तो आप नभी की शान में ये कह रहे हैं अगर नभी की बी सिर्द गयं जए और ये बैसा नहीं हुज सन Вас नभी की उल्म गय्यां को गभी को उल्म गयब है वो जोटा है तो आप नहीं ही ये गोडि़े हों गये ए ये हदीच जूटी है यजूटी है एच और अग़ो का सालिम अभू का हुं गुजाइबा सार्गा सब के बारे में बता दिया तुमारा बाफ वला है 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 तुमारा बा अब आप बॉकला गए मेरे भई का इंकार करें ना मेरे भाई मुझे समझाए ना आप विए गयो कि आप के निबी ने सब को बता दिया मतलब इसका बाप कौन है तो चलिए ठीक है ये माल लिया कि इल्म में गाप की पावर थी तो दूसरी जगा भाई अताई इल्मेगप की पावर भाई वो कहाँ भाग गई जब अल्ला के नभी ने बाई जहर का लुकमा खा लिया था, भगल में ताहाबा ने खा लिया था, एक कौम के लोग आते हैं, वो कहते हैं कि हमें दीन सीकना है, तो अल्ला के नभी शत्तर कारि को भेज देते हैं और उस कावम के लोग ढोके से उनको भाई वो मार देते हैं अला के नभी ने चालीस दिन यह स्कार को कहीं पर सACE नहीं था आपसा चाहि था के जाने कम अब्लापलने से सअ शितार को कहीं भर, आपी कहने का मन लिए भा रहों है विपान ने का मुसा इसकाने वाप क्या है आपके पास? यह मुसा तेरे दाहिनी हाद में क्या है? अल्लह का रहा है मुसा पर यह कुरान ची आयत आयत करीमा है पर आपने आपक्टेक्स पढ़ा? साइज करीमा नहीं जया को मुसा लिश को जताने के लिए अच्छा जताने के लिए इस भूर भूरता है कि अल्ला को मालूम नहीं था तो वो भाई वो मुतारे चला में पूछ रहे हैं मतलब नभी का और फरजी का इल्मेगाइब चाहिए आप अल्ला की इल्मेगाइब पर उंगली उठा रहे हैं यहीं आपके फारुक खान लग्टव बाबा ने भी किया था उन्होंने अल्ला की सामने मेरे पर गुस्तार्टी की थी फारुक खान लग्टव बाबा कें बाते नहीं करते हैं भाई हमारे आलमित दीन ने कहा कि जब मेरे भाई कि जब सहलाब आया तो जो यह मतलब दर्गावाले बाबा हैं तो उन्होंने कहे कि लिए नहीं रोक लिया तो फारुक खान लग्टव बाबा ने उसका जवाब दिया कि जब काबा में भाई वो सहलाब आया तो अल्ला ने क्यों नहीं रोक लिया तो माज़ला उन्होंने बाबा को बचाने के चक्कर में अल्ला की शान में बाई तोहिन कर दी और अल्ला सुभानों टाला खुद कहता है कुरान में कि जो लोग अल्ला को छोड़ के दूसरों को मानते हैं उनको बुरा बला ना को वन्ना वो पलट के अल्ला की शान में भाई तोहीन करेंगे तो वही मामला आप का भी हो गया फारुक खान लैप्टॉप बाबा का भी हो गया अब मुस्लिम से लिए के अलिए के पाक आप सुनिए हज़ते अबुजर रदी अल्ला तालान हो आप आल्म हैं फिनी पहले बता दीजिः अज़ाओ अबुजर जफारी आप आलिम थे ही नहीं नहीं हम तो आलिम नहीं हम आप से कुछना चाहरे हैं कि अगर आप आलिम है तो मुझे मसल्ला समझा दीजे ये चो माय आइशा कह रही है जो यह कहें कि Allgten gi नभी कल की बात जानते थे गैप की बात जानते थे वह जूटा है इसका माना क्या है यह कि है हदीस यह किस मौके पर हदीस यह जिलिए हम आपको बता देते हैं शौर्ट पॉर्म में ठीक है यह हदीस है भाई सही यह बुखारी की हदीस नंबर 4855 यानि कि 4855 इसमें अम्मी आइशा इसमें जुब बातं हो आती है वह वह ऑई तीन बाते आती है कि तो अगए वृष हरमाया कि त्योच जो शक्स तुमसे यह तीन बाते बया करें, वो जूट है, अरे सुन तो लीजी आलिम साहब, जब तक आप मेरा पूरा सवाल सुनेंगे नहीं, तक मेरी इसलाब कैसे करेंगे, मैं आपसे अपनी इसला कराना चाहरा हूँ, तकि आपको अल्ला ताला ने आलिम बनाया है, आप आलिमी जीन हो, बताईए आप, सही अल-बुखारी, हदीस नमबर 4855, माय आईशा रजी आल्ला ताला अनहा, वो फरमाती हैं, कि जो शक्त तुमसे ये तीन बाते कहे, तो वो जूट है, पहली बात क्या है, कि अल्ला के रसूल ने अल्ला को देखा, तो वो भी जूटा है, दूसरी बात कही, कि जो ये कहे, कि अल्ला के रसूल आने वाले कल की बातों को जानते थे, गैव की बात जानते थे, वो जूटा है, और तीसरी बात बताई, कि जो ये कहे, कि अल्ला के रसूल ने दीन के मामले में कोई बात को छुपा लिया, तो वो जूटा है, ये तीनों बातों, जो ये तीन बात कहते हैं, उनको अल्ला के नभी की प्यारी जो मेरे अजवाज थी, ये कि बीवियां थी, उनमें से एक बीवी, आईशा रजी अल्ला अन्हा ने कहा है, कि वो जूटा है, तो अब इसमें जो दूसरी बात आ रही है, वो या रही है, कि जो शक भाई कि आख ये कहें कि अल्ला के नभी कल क्या होगा जानते थे, गयप के बारे में जानते थे तो वो जूटा है, तो इसका मा약ना क्या है, बस इसका मादा बताईए, आप दूसरी आय दूसरी हदीथह आब आद में पेश किजिएगा, ये क्या कहना चारायें नभी की बीशारन तो भाई एक ताबई है वो अम्मी आयचा रजी आलाव तैल्ला उन्हाँ तो देखा जाए किवो उनके तालों से ब्यान की गई है आप मेरे बता रहूं कि ताब ही पूंकि रहे हैं अम्मी आईशा रजिल्ला उतलाना से कौंसे किताब में हैं बाप कौंसा है इसका किताब इमान है कि किताब इन्म है कि किताब में किताब मगाजी है कौंसा है यह पूंसा आपको क्या नहीं देना है अरे जब आप बता तो ये ढूर्वार इभी हम बी आप से पूछें कि आपने जो मेरे आयट पेश की है, ये कहां की है, मक्का की है, ये मदीना की है, сл़ और की इस में कितनी आयते है, हुरूफ कितने है, להर कितने है, जबर कितने है, तो इसको बोते है ने हमारे हमारी हदीफ में नहीं available है सबकिसे मी बाले घ्री मिलान के ओंगा वराइन variance के नंबर प्रायप के ऑस दोकूर्श महीं कहें वह वहे हैं होखारी आरे अगर मैं कहरा है तो यही मेरे पर आपको मेरे बरिभी में भी मिलेगा आप आप अगे पीछे हो जाए यही मेरे पर आप आप को बता रहेंगे जैसे कि वह अपने मेरे पर मुगालता देना इस्टार्ट कर दिया तो आप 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 कर आप आपके पासो नि का कि आप आप नमबर बता रहें आप आप यही निम्बर जो है चार हज़ाराइब दो पस्ति आप ने बताया है याज तहीं पर देख लिए और गूगल पेडाल नहीं है उस पर भी यह यह आजा जाएब तुश्व कारी में नहीं है यह नहीं है नहीं है यह आज़ाराइब आपके मेरे बाई मसलक्त तक्रा रही है तो आप इसको मानेंगे नहीं चलिए आयत को अगर हम आपको बता दें तब तो मानेंगे अल्ला ताला कुरान में फर्माता है सुर्य हूद की आयत नंबर 49 में की जो ये गैश की कुछ खबरें हैं जो हम तेरी तरफ भी करने हैं इससे पहले ना तु इने जानता था और ना ही तेरी कौम ठीक और सुर नंबर कितना है सुर्य हूद की आयत नंबर कितनी है 49 49 और अल्ला सुरह आलम ना आयत 94 में कहता है कि ये गैश की कुछ खबरें हैं जो ए रसूल हम तेरी तरफ वही कर रहे हैं तो गैश की खबरें अल्ला के नभी को हैं इस पहमारा इमान है आताई इनमें गैश की पावर अल्ला के नभी को है ये तो बात ही लकीता है क्योंकि अमने आईशा ने इसको जूटा कह दिया है और सुनिए मेरे प्यारे भाई कुरान की अब एक ही सी बात करो है ना अपने ज़र्पे चले जा रहे है अचाट नी के वह आप पढ़नीजेगा पहले भी मैं आपको एक आय ये तमाम तरीके का जो इल्म-गैब उसका इंकार हुआ है वह आप अभी कोल के देखनीजे चाहिए तो सुरह आले अल आयम सुरह अलानाम आयत नंबर पचास में हैं अभी कह दिजिए कि मैं तुम से ये नहीं कहता है कि मेरे पास अल्ला की खजाने है और ना ये कि मैं और पर चलता हूँ जो अल्ला की तरफ से आता है कह दो के बहला अंधा और आख वाला क्या वो बराबर होते हैं तो फिर तुम भै काई के लिए गौर नहीं करते हो आप इसको पूर के देखेजिए अब हमें ये बताईए आप जो है गैब का इल्म कैसे मानेंगे गैब का इ इल्म गैब होता है जो बिना हवासे खमसा के पता चड़ जाया है मतलब बिना किसी जरीये के ना सूंगे ना देखे ना मैसूस किये ना किसी से पूछे मतलब बिना किसी जरीये के खुद इसे जैसे अल्ला कोई से माज़र पूसता नहीं है अल्ला को खुद पता है कि क्या ह अगर अल्ला के नभी को अताई इल्मे गाब होता, तो अल्ला के नभी कहते हैं, ऐ सहाबा काई के लिए परिशान हो, मुझे तो आने वाले कल की बात पता है, कल हम लोग जीड जाएंगे, आराम से हम लोग को ऐसे ऐसा करना है, मुझे तो अताई इल्मे गाब है, नहीं, अल् इन फूरद को भी नहीं मालुमैं।। तिर्फ उतना पता है, जो अल्रत अल्रा ने बता दिया है। और जंगे बदर के मौथ्टे बौट के जो, जंग बदर में जो सरकार के देश पार शाही जो फर्मालया है। जंग-बदर से पहले लाके नहीं ने मतलब जमीन पे जाकि वह मार्क मतलब बनादिया था मेरा नभी घुत कुरान में कहता है नगने से मेरा नभी अपने दिल से कुछ नहीं कहता हूप कि जाती ज्युक्व शुक्त mixing के जाते है उसमें से एक यूंद क्या है कि इंसान को मौत कब आएगी वो अल्ला के नभी को भी नहीं पता है तो अल्ला वहाँ पर कैसे पता चल जाता लेकिन जब सारी आयतों को हदीसों को जमा करेंगे तो पता चलेगा कि अल्ला रबुल इजट ने होने अली बातों की जो बात थी वो पहले ही अल्ला के नभी को बता दी थी तो अल्ला के नभी ने लोगों से का खुद अपनी अकल से नहीं का ना ही अपने खुद के अताई इल्म गैब की पावर को इस्तमाल किया दोनों बातों में फरक है मेरे प्यारे भाई पावर को इस्तमाल नहीं किया, आपका कहने का मतलब यह पावर को इस्तमाल नहीं किया, पावर को इस्तमाल नहीं किया, मतलब, आप कहने ना कि इल्मे गैब की पावर को इस्तमाल नहीं किया, इल्मे गैब की पावर हाई नहीं मेरे भाई, तो इस्तमाल कहां से करेंगे, जो कि जो तफ्सीर है इस तफ्सीर में मुफटीर như कराम माकाना वमायकूनím इसी मुराल लेते हैं माгор 완um neurotsan facilitator when meal can run very uh ρूम आनि दियानि मुहमम्ण सु लूल्लायजियसर्लम् वियन नभी नभी अशब्रि लव्ली वाल आप्रिन यान यामिद्दीन और चिब की अरदा बना। तक 17 से आपने पेश कर दिया कि अल्ला के नभी को जो बात पता चली हो अल्ला की तरफ से पता चली तो यह अद्व का है नियम कि अपने गया और किसी पर अपने गैब को जाहिर नहीं करता हाँ जिसका गंबर को पसंद फरमाए तो उसको गैब की बात बता देता है और उसके आगे और पीछी निगाबान को भाई वो फिक्स कर देता है मुकर्रर कर देता है अब बताईए इस आयत की तफ्सीर बयान करते हैं कुछ उल् अल्ला ने उन्हें इल्म गैब अता किया था और अल्ला किसी बात को जहां पर इस आयत में वाज़े कर रहा है आलिम गैब का जानने वाला तो अपने गैब पर किसी को मतलत महीं करता इल्ला मनि रतदा मिर रसूल से इन्हु यस्लुक मिन बैनियती ही व मिन खल्ची ही रसदा पिवाए अपने पसंदीदा रसूलों के उनकी आगे पीछे किर मकर्र्र कर देता है लियालमा अनकद अबलगू रिसालाते रब दीजिन वाहाप दिमा लड़ेह वाहसा कुल लशय अदादा ताकि देखनी कि इन्होंने अपने रब के पयाम पहुचा दिया और जो कुछ उनके पार अलिम साथ कुछ विर्म में है और उसने अलिम साथ आईशा रजी आल्ला अनहा फर्माती है कि जब अल्ला के रसूल आस्मान के उपर बादल का वो जो टुकड़ा होता उस आनक बदल जाता कि कहीं कौमें आत की तरह इसमें कोई आजाब ना हो यह हदीस आती है सही बुकारी और इसका हदीस नंबर है तीन हजार दो सोच्छ यानि कि भाई 3206 तो इससे क्या साबित हुआ कि अल्ला के नभी आस्मान के उपर बादल का वाई टुकड़ा देख रहे तो आजाब नभी का चेहरे कर रंग बदल में कि कहीं आजाब ना जाये तो अगर अल्ला की नभी को अतायी इल्मे गयब होता तो आजाब धोगीन आ एगा हम खो तो सब पता ही यह गयब के बारे में आप क्यों नहीं समझ रहे हैं एक च्छोटी सी बात कि अल्ला ताल्ह न कि सिवा आजमानों और जमीनों में कोई भी गैब की बात को नहीं जानता और उन्हें ये भी नहीं पता है कि वो कब दुबारा उठाए जाएंगे चलिए ठीक है बाई इंशालला खाना खाने के बाद आप से बात करते हैं ठीक है अलो